Welcome back. हमारा नेक्स्ट सेकेंड डे, डे टू है 10x business growth conference का आज। तो आइए जल्दी से देखते हैं फटाफट कि हम आज क्या सीखने वाले हैं। तो what we will learn today, आज हम वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है और इनके नोट्स बनाना है। पहले वीडियो में हमने जो सब देखा था, सीखा था, उसको सबको नोट्स बनाते रहिएगा। आज का और पहला वीडियो, पहला वीडियो और डे टू का वीडियो थोड़ा सा टफ हो सकता है, तो टेंशन नहीं लीजिएगा, लेकिन दो चार दिन में अभी सारी चीजें प्रैक्टिस में आ जाएंगी तो सही से समझ में आने लगेगी। आज हम ऑटोमेशन के बेसिक सिद्धांत पे बात करेंगे, आपके व्यवसाय के पांच पिलर्स, फंक्शंस, डिपार्टमेंट्स, घोड़ों के बारे में बात करेंगे, आपके घोड़ों की वर्तमान स्थिति के बारे में बात करेंगे, टच पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे कि आपके कस्टमर्स का फर्स्ट इंप्रेशंस क्या क्या होता है, कैसे कहां से वो आपके संपर्क में आता है। कस्टमर जर्नी के बारे में बात करेंगे कि आपकी कस्टमर जर्नी कैसे होती है, क्या होती है, कस्टमर जब आपके यहां आता है तो फिर उसके बाद में उसके बाद step by step. Organisation tree के बारे में बात करेंगे कि आपका स्ट्रक्चर क्या है, एडमिन क्या है, टीम का डेजिग्नेशन पद क्या है, ए टू जेड पूरा सब बनाएंगे। जैसे बड़ी कंपनीज में होता है कि सबसे ऊपर कौन रहेगा, फिर उसके नीचे कौन, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, ए टू जेड पूरे डिटेल में आज बात होगी। तीन साल की Business Strategy शीट की हम डेट्स डिसाइड करेंगे कि तीन साल में हमारी Business Strategy कहां पे पहुंचेगी। ठीक है, तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑटोमेशन स्ट्रेटजी बेसिक्स। ऑटोमेशन मतलब ऑटोमेशन, आज आज से हमारा ऑटोमेशन का प्रोसेस शुरू हो गया। आज से हम ऑटोमेशन अपने बिजनेस में स्टार्ट कर देंगे। ऑटोमेशन का मतलब क्या होता है, इसको पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं। ऑटोमेशन का मतलब होता है स्वचालित। स्वचालित का मतलब है जो खुद अपने आप सारी चीजें, सारे काम हो जाएं, ऑटोमेटिक अपने आप सारे काम हो जाएं, उसे बोलते हैं automation. Process, system and SOPs. कुछ लोग इसे एसओपीज बोलते हैं, कुछ प्रोसेस बोलते हैं, कुछ सिस्टम्स बोलते हैं। याद रखिए, नोट कर लीजिए, लिख लीजिए कि कंपनी चलती है सिस्टम्स से, कंपनी चलती है प्रोसेस से। अभी कैसे काम होता है, अभी सिस्टम एक होता है कि पर्सन डिपेंडेंट और एक होता है सिस्टम डिपेंडेंट। अभी हमारे यहां पे क्या होता है कि पर्सन डिपेंडेंट है, जब तक हम रहते हैं तब तक तो काम अच्छे से होता है, हम नहीं रहते तो काम नहीं होता है। या कोई बंदा है जो जिम्मेदार है हमारे यहां पे, वो जब तक रहता है, वो जब है हायर लेवल पे है, जो ऊंचे पोस्ट पे है, वो जब तक रहता है तब तक काम अच्छे से होता है, जब वो नहीं होता तो काम अच्छे से नहीं होता। तो इसका मतलब क्या है कि पर्सन डिपेंडेंट वर्किंग है, सिस्टम डिपेंडेंट वर्किंग नहीं है। मतलब कोई रहे ना रहे, आदमी कोई आ रहा है जा रहा है, उससे फर्क नहीं पड़ना है, काम हमारा होना चाहिए। कोई आए चाहे ना आए, कोई है नहीं है, उससे फर्क नहीं पड़ता है। पर्सन डिपेंडेंट नहीं है, उसको हमें सिस्टम डिपेंडेंट करना है। सीधे से हमारा आज का जो मोटिव है वो ये है, क्योंकि हमको क्या करना है, वर्किंग ऑन the business करना है। हम बिजनेस के बाहर खड़े रह के तभी काम कर पाएंगे जब हमारे ऊपर डिपेंडेंसी जितनी ज्यादा कम हो, हमारे ऊपर जितनी ज्यादा डिपेंडेंसी होगी हम उतना ही ज्यादा उलझे रहेंगे। तो ये जो हमारा ऑटोमेशन है वो क्या कैसे होता है, बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ ऑटोमेशन क्या है, इसको नोट कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ ऑटोमेशन के, जो काम कोई और कर सकता है वो काम मैं नहीं करूंगा, जो काम कोई दूसरा कर सकता है वो काम मैं नहीं करूंगा। फॉर एग्जाम्पल ऐसे कौन से काम हो सकते हैं? ऐसे बहुत सारे काम हैं, वर्क हैं जो आपके ऊपर डिपेंड है, जब तक आप नहीं करते हैं तब तक वो होता नहीं है, तो वो काम कोई और भी कर सकता है। ठीक है, हेडेक्स हैं, बहुत सारे हेडेक्स थे जो मैं ही हैंडल करता था, लेकिन अब मैं देखूंगा कि मैं, मेरी जगह पे ऐसा कौन बंदा है जो वो हेडेक संभाल सकता है, तो वो मैं डेलीगेट कर दूंगा, आगे ट्रांसफर कर दूंगा कि आज से ये सारे हेडेक्स मैं नहीं संभालूंगा, ये कोई और संभालेगा। आज से ये छोटे मोटे काम मैं नहीं करूंगा, ये कोई और करेगा। आज से बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्विंग थी जो आप ही करते थे, वो आज से मैं नहीं करूंगा, वो कोई और करेगा। कोई समस्या है उसका समाधान फला बंदा करेगा। डिसीजन मेकिंग, छोटे मोटे डिसीजंस लेने होते थे, वो मैं नहीं लूंगा, वो कोई और लेगा। एडमिन रिलेटेड बहुत सारे काम थे जो टीम के बारे में थे कि कौन किसको क्या देखना है, कितने बजे आए, वो सब मुझे नहीं डिसाइड करना है, वो कोई और करेगा। सिस्टम्स हमारे क्या होते हैं? Proven method, procedure, series of steps, सारे स्टेप बाय स्टेप सब लिखे होंगे कि कौन सा काम सबसे पहले होगा, कौन सा काम सबसे बाद में होगा। स्टार्टिंग में जैसे, जैसे मॉर्निंग होती, मॉर्निंग में सुबह से कंपनी खुलने से लेकर शाम तक क्या क्या होता है, रात तक जो हमारी डे टू डे एक्टिविटी है वो सब लिखी हुई होगी, प्रूवन मेथड्स में होंगे, स्टेप्स में होंगे, सीरीज में होंगे कि सबसे पहले नंबर पे क्या होता है, इतने बजे हमारे कंपनी खुलती है, उसके बाद में ये होता है, ये होता है, ये होता है, ये होता है, सब पूरा सब लिखा रहेगा, डॉक्यूमेंटेड होगा। तो ये पर्सन डिपेंडेंट वर्किंग से हमको सिस्टम डिपेंडेंट वर्किंग पर आना है। इसके लिए जो हमने कल रॉबर्ट कियोसाकी वाले चार्ट के बारे में बात की थी, सेल्फ एम्प्लॉयड जो हमने बात नहीं की थी, ओपीटी और ओपीई, यानी जो भी हमारे प्रोसीजर है, प्रिडिक्टेबल रिजल्ट्स होंगे, उन पे हमने बात की थी कि अदर पीपल्स टाइम और अदर पीपल्स एनर्जी, एफर्ट और दूसरे लोगों से हमको काम कैसे करवाना है। तो वो मेन चीज है जो हमने रॉबर्ट कियोसाकी वाले चार्ट पे फोकस करा था। चार क्वाड्रेंट थे, फोर क्वाड्रेंट, उनको अच्छे से ध्यान देना है, वही मेन है आपका चार्ट। उसी पर ही अगर वो वीडियो नहीं देखा हो तो पहले नंबर पर जाके उस वीडियो को देख लीजिए, तो अच्छे से आपको ये बात समझ में आएगी कि कैसे हम सेल्फ एम्प्लॉयड से बिजनेस ओनर वाले क्वाड्रेंट में मूव करेंगे। उसके लिए हमको पर्सन डिपेंडेंसी खत्म करनी होगी और एक सिस्टम डिपेंडेंसी क्रिएट करनी होगी, एक सिस्टम डेवलप कर देना आपने यहाँ पे कि सारा काम ऑटोमेटिक सिस्टमेटिक होता है। कोई भी नया बंदा आता है उसको भी कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होती क्योंकि सारी चीजें सिस्टमेटिक हैं, रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं। तो फिर बंदों को भी डर लगेगा कि हाँ रूल रेगुलेशन है, मॉनिटर हो रहा है, हर चीज देखी जा रही है नियम से। अभी क्या है, अभी हमारे यहाँ कोई नियम नहीं है, कोई भी जो भी आता है अपने हिसाब से काम करता है, अपने तरीके से काम करता है, तो इसलिए दिक्कत होती है। लोग आपसे आके पूछते हैं बार बार क्योंकि उनके अंदर वो नहीं है, है ना, क्वालिटी नहीं होती है, इतना डर लगता है उनको, नई जगह जाते हैं उन्हें एटमॉस्फेयर समझ में नहीं आता कि कैसा क्या है। लेकिन आपने एक सिस्टम डेवलप कर दिया कि बंदा आएगा तो क्या करेगा, लॉक खोलेगा, फिर उसके बाद ए टू जेड सारी चीजें आपने लिख रखी हैं। अभी हम उसके बारे में डीपली बात करेंगे। अगर आपने डे वन वाला वीडियो अगर आपने ध्यान से नहीं देखा है तो आपको दिक्कत बहुत सारी हो सकती है। डे वन वाला वीडियो दो तीन बार रिवाइंड करके देखिए, डे वन डे टू ये दो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये देख लिए तो आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी। क्योंकि याद रखिए ये सिस्टम्स क्यों जरूरी है। सिस्टम्स इसलिए जरूरी है कि दिन भर में सिर्फ चौबीस ही घंटे, और चौबीस घंटों में आपके पास कितने घंटे, आप ज्यादा से ज्यादा दस, बारह, तेरह, चौदह घंटे काम कर पाएंगे, इससे ज्यादा नहीं कर पाते। तो फिर आपको क्या करना होगा, आपको और दूसरे काबिल लोगों को अपने यहाँ पे ट्रेनिंग देना होगी, उनको जिम्मेदारियां देना होंगी। जब वो लोग साथ में काम करेंगे तो आपका वर्किंग टाइम बढ़ जाएगा, आपका इफेक्टिव वर्क होने लगेगा, क्योंकि एक टीम बिल्ड हो जाएगी। तो टीम से फिर अच्छे से काम होगा, क्योंकि आप ज्यादा काम नहीं कर पाएंगे ना, सारा काम आप अपने ऊपर ही ओढ़े रहेंगे तो कैसे काम हो पाएगा सारा। अब मेरे पास दिन के चौबीस घंटे नहीं, अब मेरे पास दिन के हैं अड़तालीस घंटे, क्योंकि मैंने एक काबिल आदमी को प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए तैयार कर दिया। अब मेरे पास जितने ज्यादा हैंड हो गए उतने ज्यादा घंटे। अब मेरे पास दिन के चौबीस नहीं अड़तालीस घंटे हैं, बहत्तर घंटे हैं, छियानवे घंटे हैं, क्योंकि मैंने एक और काबिल आदमी को रेडी कर दिया कि वो हेडेक संभालेगा, एक, एक और काबिल आदमी को ट्रेन कर दिया ताकि वो डिसीजन मेकिंग लेगा। तो इस तरीके से आप अपने टाइम को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। इस तरीके से कंपनियां धीरे धीरे ग्रो करती हैं, क्योंकि अब कंपनी के पास सिर्फ चौबीस घंटे नहीं है, अब उसके पास सौ घंटे, एक सौ बीस घंटे, दो सौ घंटे, पांच सौ घंटे, क्योंकि इतने ज्यादा हैंड आ गए। तो इस तरीके से अब कंपनी जो है वो धीरे धीरे ग्रो करती है। ठीक है, तो ये चीज समझ में आ गई आपको कि सिस्टम्स क्या होते हैं, सिस्टम्स में लोग कैसे काम करते हैं। ठीक, तो सिस्टम्स में मेन चीज होगी कि आपके पास सारी चीजें लिखी हुई हो, सीरीज ऑफ स्टेप्स होंगे, other people time, other people effort, दूसरे लोगों का टाइम और दूसरे लोगों का एफर्ट आप कैसे अपने बिजनेस में यूज करें। क्योंकि how long will your business survive, कितना आपका बिजनेस सर्वाइव करेगा अगर आप अपने बिजनेस से काम करना आज बंद कर दें तो आपका बिजनेस हमेशा सर्वाइव करता रहेगा, बिजनेस बंद नहीं होता। Manage the five pillars of your business to create an automated business that runs without you. अगर आप यही सारे सिस्टम्स इन पांच पिलर्स, पांच डिपार्टमेंट्स, पांच जगहों पे लगा देंगे तो आपको कहीं पर भी कोई भी ध्यान देने की जरूरत नहीं रहेगी, क्योंकि आपने अपनी जगह पर डुप्लीकेट तैयार करे और वो अब आपके बिजनेस को संभालेंगे। आपको सिर्फ रिव्यू लेना होगा, अपडेट लेनी होगी, बस फोन किया अपडेट, मैसेज से अपडेट आ गया, मेल से अपडेट आ गया कि हाँ ये ये सारी चीजें ऑटोमेटिकली चल रही हैं, रन हो रहा है, आपको कुछ ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं। आपके पास रिपोर्ट आ गई, आपने रिपोर्ट देखी, वीकली मंथली मीटिंग की की टॉप के लोगों से, बाकी आपको मतलब नहीं है, डे टू डे नीचे वाले लोगों से आपको मतलब नहीं है। हाँ, हर इंप्लॉय आपके पास दौड़ दौड़ के आ रहा है, हर कस्टमर आपके पास दौड़ दौड़, तो गड़बड़ है, तो दिक्कत है। यहीं पर इसको सुधार करना है। मेन कौन कौन सी चीजें हैं, पांच चीजें हैं। नंबर वन पे marketing and lead generation, sales है, ऑपरेशंस है, एचआर एडमिन है, अकाउंट्स एंड फाइनेंस है। इन पांच डिपार्टमेंट्स पे, पांच घोड़ों पे, पांच स्टेप्स पे, पांच पिलर्स पे अगर आपने सिस्टम्स डेवलप कर लिए, सिस्टम मतलब सीरीज ऑफ स्टेप्स सब लिखे हुए होंगे आपके पास, है ना, जो अभी हमने बात की है वो सारी चीजें आपने इन पांच जगहों पे लगाने हैं। तो सिस्टम ऑपरेशंस कौन कौन से पांच पिलर डिपार्टमेंट्स क्या क्या है? मार्केटिंग, मार्केटिंग और लीड जनरेशन का मतलब होता है एडवर्टाइजिंग, मार्केटिंग का मतलब होता है एडवर्टाइजिंग, एडवर्टाइजिंग मतलब जो दिखता है वो बिकता है। कंपनी के बारे में लोगों को पता होना, जानकारी होना, प्रोडक्ट्स और सेल्फ आपके बारे में। मैं इसके लिए बराबर कहता हूं कि आपके पास कैंसर की एक बहुत अचूक दवा है, बहुत जबरदस्त दवा है, लेकिन जब तक वो लोगों को पता नहीं होगा कि आपके पास अचूक दवा है कैंसर की, तो वो लोग कैसे लेने आएंगे। आपको आज कंपटीशन का दौर है, आपको आज जाके बताना होगा। जितनी ज्यादा आपके बारे में चर्चा होगी, जितना ज्यादा प्रचार प्रसार होगा, बाहर चर्चा होनी चाहिए आपके बारे में, क्योंकि उसी से ही सारी चीजें होंगी। अगर लोगों को आपके बारे में पता नहीं है, अगर लोग चर्चा नहीं करते, तो आप गुमनामी की जिंदगी जी रहे हैं, तो आप बिजनेस ज्यादा ग्रो नहीं कर पाएंगे, लीड ज्यादा जनरेट नहीं होगी। इसके कई सारे मीडियम्स हैं। आजकल सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म बहुत अच्छे से काम करता है, सोशल मीडिया से लीड बहुत ज्यादा जनरेट होती है। ट्विटर है, फेसबुक है, लिंक्डइन है, गूगल है, है ना, यूट्यूब है, यहां से आपकी लीड जनरेट होती है कि कैसे आप यूट्यूब चैनल बना के वीडियो के माध्यम से, वीडियो सबसे बेहतरीन चीज है आज के दौर में, क्योंकि वीडियो एक सेल्समैन का काम करती है। आपके अगर जितने सेल्समैन आप रखते हैं जो आपकी कंपनी को प्रमोट करें, प्रमोट बिग, बड़ा प्रमोट करना है, प्रमोट प्रमोट प्रमोट, सब बिजनेस का पहला रूल है। तो मार्केटिंग एडवर्टाइजिंग बहुत जरूरी है, प्रमोट करना है, जो दिखता है वो बिकता है। कंपनी के बारे में लोगों को पता हो, प्रोडक्ट के बारे में पता हो, आपके बारे में पता हो। तो आपके बारे में तो हमने पहले कहा था कि आइडेंटिटी आप अपनी अपनी और अपने बिजनेस की आइडेंटिटी, क्योंकि आप फेमस हो जाते हैं, लोगों को मालूम होता है कि आप किस चीज के स्पेशलिस्ट हैं, आप किस चीज के एक्सपर्ट हैं, तो फिर लोग आपसे कॉन्टेक्ट करेंगे, क्योंकि माइंड में उनके पिक्चर वही पॉपअप होगी कंपनी के बारे में। सेल्स होती है, सेल्स का मतलब होता है इनकम, मनी। कि सेल्स में बहुत सारे प्रोसेस हैं कि कैसे ओपनिंग करनी है, कैसे डील को डन करना है, कैसे क्लोज करना है, कैसे फॉलो अप करना है। सेल्स के बंदे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि कैसे प्रेजेंटेशन देना है, कैसे बॉडी लैंग्वेज होगी, कैसे आपको बाइंग डिसीजंस दिलाने होंगे, कस्टमर का बाइंग प्रोसेस समझना होगा, ऑपरेशंस हैं, और यही सारी चीजें आपको अपनी टीम में भी सारी डेवलप करनी है। यही ट्रेनिंग डिपार्टमेंट, अगर आप इन सारी चीजों को नहीं कर पाते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपकी टीम को ये सारी चीजें अवेलेबल करवाते हैं, हम टीम को ट्रेन करवाते हैं। ऑपरेशन है day to day routine work. अब डेली डेली आपके यहाँ पे जैसे रिसेप्शनिस्ट है, रिसेप्शनिस्ट का क्या वर्क है, कॉल सेंटर है तो कॉल सेंटर का क्या वर्क है, जो आपके टीम के बंदे हैं, मार्केटिंग के बंदे हैं, जो भी बंदे हैं, उनके सबके जो भी डिपार्टमेंट है उनका सबका डेली रूटीन वर्क आपका बिल्कुल एग्जैक्ट लिखा हुआ होना चाहिए। तो लिखा हुआ होगा तो कोई भी उसको कर सकता है। रूल्स रेगुलेशन आपके बिल्कुल क्लियर होने चाहिए, सबको पता होना चाहिए। एचआर, कैसे हायरिंग होती है आपके यहाँ पे, टीम कैसे है, कौन सीनियर है, कौन जूनियर है, किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कौन एडमिन है, ऑर्गेनाइजेशन ट्री बनेगा, सबसे ऊपर कौन है, आप हो गए, आपके नीचे कौन है, दो मैनेजर, तो डायरेक्ट लोग आपसे नहीं मिल सकते, उनको अगर अपडेट देनी होगी किसी को किसी से तो वो अपने ऑफिसर को करेंगे ना, ऊपर वाले मैनेजर को, वो उसके ऊपर, वो उसके ऊपर, वो उसके ऊपर। तो एक ऑर्गेनाइजेशन ट्री बनाना होता है। अभी मैं चार्ट आपके सामने शेयर करूंगा, वो सब डाउनलोड कर सकते हैं आप, और आप अपने कंपनी का भी बना सकते हैं। आप तीन लोग हैं, दो लोग हैं, पांच लोग हैं, सात लोग हैं, तो वैसे ही आपको बनाना होगा। अकाउंटिंग और फाइनेंस, अकाउंटिंग के लिए आपके यहाँ अकाउंटेंट होता ही है बंदा एक टैली वाला, जो प्रॉफिट लॉस टर्नओवर और टैक्स का सब देखता है। अकाउंटिंग का मतलब है सीधे सीधे कितनी सेल हुई, कितनी इनकम हुई, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस, किसकी कितनी सैलरी, वो सब अकाउंट्स आपके मेंटेन होना चाहिए, है ना। फाइनेंस का मतलब है कि कहां से आपको क्रेडिट, पैसा आपको चाहिए है बिजनेस को ग्रो करने के लिए, तो इन्वेस्टर्स कहां से आपको मिलेंगे जो आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करें, ये फाइनेंस का है। तो इन चीजों पे अगर आप फोकस करेंगे, ध्यान देंगे, तो सारी चीजें ग्रो होंगी धीरे धीरे। लेकिन इन चीजों को समझना जरूरी है, एक एक चीज को डीप एनालिसिस करना है, डीप डाइव करना है इनमें। तो अगर आप हमारे साथ तीन महीने छह महीने के लिए जुड़ते हैं तो एक एक टॉपिक को हम बिल्कुल क्लियर एग्जैक्ट करके आपके यहाँ पे चार्ट बनवा बनवा के पूरा सब सारी चीजें फुल्ली ऑटोमेटिक और सिस्टमेटिक कर देते हैं। अब आइए देखते हैं कि ये फाइव पिलर्स आपके बिजनेस में कैसे ऑटोमेट हो सकते हैं। नंबर वन पे है मार्केटिंग। अब मार्केटिंग में आपको यह देखना है कि मार्केटिंग में आप कैसे मार्केटिंग करते हैं, मतलब इफेक्टिव मार्केटिंग होती है, एक्टिव मार्केटिंग होती है, रेगुलर मार्केटिंग होती है या इररेगुलर मार्केटिंग होती है, मतलब रिएक्टिव है या नो मार्केटिंग, आपकी मार्केटिंग होती नहीं है। मतलब जब धंधा आपका अच्छा चल रहा है तब भी मार्केटिंग होती है, जब धंधा डाउन है तब भी मार्केटिंग चल रही है, धंधा थोड़ा मीडियम है तब भी मार्केटिंग चलती रहती है। या आपके धंधे में जब देखते हैं कि सेल्स डाउन हो गई तब आप सोचते हैं कि यार अब कुछ कर लो, अब मार्केटिंग करते हैं, है ना, चलो कैंप लगा लें, चलो पंपलेट बांट दें या कुछ एक्टिविटी करते हैं। तो ये आपको देखना है कि आप रेगुलर करते हैं या रिएक्टिव मार्केटिंग करते हैं, मतलब कुछ होता है तभी करते हैं या मार्केटिंग करते ही नहीं है, सब कुछ ऊपर वाले भरोसे छोड़ दिए, दुकान खुल गई तो बंदा आएगा ही आएगा, धंधा हो गई होगा, सीट पे बैठे रहो तो कुछ ना कुछ बिकेगा ही बिकेगा, प्रोडक्ट अच्छा है तो अपने आप बिकेगा, दुकान खोल दी तो लोग अपने आप आएंगे और ऑटोमेटिक ही होगा, ये सोच है आपकी। तो अगर आपकी सोच रेगुलर मार्केट वाली है तो आर वन लिखिए, अगर रिएक्टिव है तो are to, और अगर मार्केटिंग करते ही नहीं है, बिल्कुल छोड़ रखा है सब कुछ, तो आर जीरो के मार्केटिंग करते ही नहीं है, अपने आप जो कुछ हो जाएगा हो जाएगा, कुछ, कुछ इफेक्टिव एफर्ट और अपना कुछ डालते ही नहीं है। ठीक है, तो यहां पे आपको ये शीट मिल जाएगी व्हाट्सएप ग्रुप में आपके, आप अपने उसमें लिखिए कि ये आपके ऊपर डिपेंड है, पर्सन डिपेंडेंट है, आपके ऊपर डिपेंड है या आपके ऊपर डिपेंडेंसी नहीं है, रिजल्ट क्या आता है, आउटकम क्या आता है, ये शीट आपको मिल जाएगी, उस शीट को आपको पूरा फिल करना। आपने देखा होगा कि जितनी भी बड़ी कंपनियां हैं वो साल भर तक मार्केटिंग करती रहती हैं, बराबर मार्केटिंग करती हैं। वो ऐसा नहीं कि जब धंधा डाउन हो रहा है, जब धंधा रुक रहा है, जब सेल्स नहीं हो रही है तब वो मार्केटिंग करें, ऐसा नहीं है। वो साल भर तक मार्केटिंग करते रहते हैं। मतलब बड़ी बड़ी कंपनियों में मार्केटिंग का एक सिस्टम होता है, एक डिपार्टमेंट होता है, वहां पे मार्केटिंग का एक बजट डिसाइड रहता है, वहां पे पूरे साल भर बारह महीने मार्केटिंग होती रहती है। वहां पे बंदे हायर रहते हैं मार्केटिंग के लिए, वो रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, वहां पे परमानेंट मार्केटिंग की एक्टिविटी होती रहती है। बिजनेस का सबसे बड़ा मेन पार्ट है मार्केटिंग। ये साल भर होना चाहिए, लगातार होना चाहिए, बिग होना चाहिए। जब धंधा डाउन हो तब भी मार्केटिंग होना चाहिए, जब धंधा अच्छा चल रहा है तब भी मार्केटिंग होना चाहिए, जब धंधा ठीक ठाक है तब भी मार्केटिंग होना चाहिए। मार्केटिंग बंद नहीं होना चाहिए। मार्केटिंग का एक बजट होना चाहिए, मार्केटिंग की एक टीम होना चाहिए, मार्केटिंग का एक बंदा होना चाहिए, परमानेंट मार्केटिंग होना चाहिए।
एक ना एक एक्टिविटी लगातार होनी चाहिए, लोगों को बार बार आपके बारे में खबर मिलनी चाहिए, तभी आप एक बड़ी कंपनी बन पाएंगे। जितनी बड़ी कंपनी होती है वो मार्केटिंग लगातार करते हैं। तो यहां पर यह चीज समझ में आ रही है कि हमको जब प्यास लगेगी तभी कुआं नहीं खोदना है, क्योंकि अगर जब प्यास लगेगी और कुआं खोदेंगे तो पानी ऊपर गंदा ही आएगा। तो आपको जब आपका धंधा डाउन हो जाता है तब आप मार्केटिंग करते हैं। तो यहां पे नोट करिएगा, लिखिए कि हमें कहां पे सुधार करने की जरूरत है। R one, R two, R zero. Marketing R zero का मतलब मार्केटिंग करते ही नहीं है। आर टू जब प्यास लगती है तब कुआं खोदते हैं। आर वन लगातार होती रहती है मार्केटिंग। फिर आप देखिए कि आपके ऊपर डिपेंडेंट है या कोई बंदा हायर है, आप ही करते हैं तभी सब कुछ होता है या कोई है जो इस काम को हैंडल कर लेता है। फिर आप इसके रिजल्ट से सेटिस्फाई हैं, मतलब मार्केटिंग जो कर रहे हैं इफेक्टिव हो रही है कि नहीं, रिजल्ट सेटिस्फाई है कि नहीं है, जो भी है वो लिखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा सेल्स। सेल्स बराबर होती रहती है या कभी होती है कभी नहीं होती है, रुक जाती है, रुक नहीं रुक जाती है, एक्टिव है रिएक्टिव है, उस पर फोकस करिए। आप ही उसके लिए जिम्मेदार हैं सेल्स के लिए, या सेल्स की पूरी टीम है, बंदा है, सेल्समैन है, वो है, और रिजल्ट उसके सेटिस्फाई है या नहीं है आप। इसी तरीके से ये सारे डिपार्टमेंट्स आपको देखना है कि सेल्स पे जैसे आर वन आर टू के रेगुलर करते हैं आप एक्टिविटीज, जो एक्टिविटी रेगुलर होती है आर वन, जो कभी कभी होती है आर टू, और जो नहीं होती है तो आर जीरो। ठीक है, फिर वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है या आपने कोई बंदा हायर कर रखा है, रिजल्ट से उसके सेटिस्फाई है या नहीं। तो इसी तरीके से ऑपरेशंस में, एचआर में, अकाउंटिंग में, इनके सबके गोल्स पीछे से देखिए और जो वीडियोस हैं उनसे, और देखिए कि आप क्या हैं, आर वन है, आर टू है, आर थ्री है, फिर उनमें हम सुधार करेंगे। अब आता है हमारा टच पॉइंट, कस्टमर्स के फर्स्ट इंप्रेशन। फर्स्ट इंप्रेशन यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है, असाइनमेंट में भी आपका है, कस्टमाइज ऑटोमाइजर चार्ट आपको मिल जाएगा। मिनिमम टेन टच पॉइंट चार्ट आपको लिखना ही लिखना है। टच पॉइंट का मतलब होता है कि जब पहली बार कस्टमर आपके संपर्क में आता है तो वहां पे सबसे मेन चीज होती है लोकेशन, लोकेशन, लोकेशन। लोकेशन कैसी है आपकी, आपका होर्डिंग कैसा है, आपका लीफलेट कैसा है, आपका विजिटिंग कार्ड कैसा है, आपका पेपर में ऐड जा रहा है तो कैसा है, वीडियो है, यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है, आपका ट्विटर अकाउंट है, लिंक्डइन अकाउंट है, तो ये सब होते हैं। वेबसाइट है आपकी, बहुत सारी चीजें होती हैं जहां पर कस्टमर आपको टच करता है, क्लिक करता है जहां पे, तो वो सारी चीजें क्लिकेबल हैं, लाइकेबल हैं कि नहीं है। तो आपको अपने टेन टच पॉइंट चार्ट देने। मैंने यहां पे जो लिस्ट दे रखी है आप इसमें से देख लीजिएगा कि आपकी पैकेजिंग कैसी है, आपका एंट्रेंस कैसा है, आपका वॉशरूम कैसा है, आपका रेस्ट रूम कैसा है, आपका वेटिंग रूम कैसा है, आपका रिसेप्शन कैसा है, जहां पे कस्टमर आता है और इंटरेक्ट होता है आपसे, है ना। आपका ऑफिस कैसा है, लोकेशन कैसा है, लेडीज वहां पे आने से कतराती तो नहीं है, गली कैसी है, एरिया कैसा है, रोड कैसा है। तो लोकेशन, लोकेशन, लोकेशन मेन है। लोकेशन, लोकेशन बेस्ट होनी चाहिए जहां पे लोगों को आने जाने में दिक्कत ना हो। टॉयलेट वॉशरूम आपका साफ होना चाहिए। अगर लेडीज आती हैं तो बहुत सारी चीजों पे ध्यान रखना होता है, बंदों से बात कैसे करते हैं, वेटिंग टाइम कैसा है, वेटिंग रूम आपका कैसा है, टीवी लगा हुआ है, एसी है, फैन है, सारी सुविधा है, अच्छा सा बना हुआ है, डेकोरेट है। अगर ये सारी चीजें आप अच्छे से कर देंगे, क्योंकि जो चीज जितना अच्छा दिखेगा वो उतना ज्यादा बिकता है, है ना। तो यहीं पर से आपकी सेल्स बढ़ जाएगी, क्योंकि दिखावा बहुत जरूरी है आजकल। ऑफिस मेंटेन, सारी चीजें एकदम वेल अप टू डेट होना चाहिए। आपका विजिटिंग कार्ड है, आपका बहुत सारी चीजें, वेबसाइट है, तो ये पूरी लिस्ट है। इसमें से आप देखिए कि टेन जगह आपको सुधार करने की क्या जरूरत है। फोन कॉल आपका कैसे रिसीव होता है, कितनी देर में फोन रिसीव होता है, कौन रिसीव करता है, वो रिसीव करके क्या बोलता है पहले नंबर पे, कस्टमर को सेटिस्फाई कर पाता है फोन पे, नहीं कर पाता है, ए टू जेड चीज है इसमें। तो लिस्ट में आप देखिए तो कम से कम आपको दस टच पॉइंट चार्ट अपने रेडी करने हैं, उनमें क्या-क्या सुधार करने की जरूरत है। आप उससे सेटिस्फाई हैं तो ठीक है, नहीं सेटिस्फाई हैं तो अपने आप को नंबर दें जीरो से टेन स्केल पे, और तीन चीजें लिखें कि हम क्या ऐसा करें जिनसे हम इसमें सुधार कर सकते हैं, ऑफिस को मेंटेन कर सकते हैं, हाईटेक कर सकते हैं, बेहतरीन लोकेशन, सोफा बैठने की जगह, खड़े होने की जगह, लाइन की, टीवी है, उनके मनोरंजन के लिए है कि वो आते हैं, शोर शराबा हो रहा है, गाना बज रहा है, आपके यूनिफॉर्म है, है ना, ड्रेस है, कोट, प्रोफेशनल आप दिखते हैं, आपके बंदे एकदम प्रोफेशनल दिखते हैं कि वो आया और वो कंफ्यूज, उसे समझ में ही नहीं आ रहा है किधर जाए, किससे बात करें, ऑफिस में अजीब माहौल चल रहा है, कोई गाने बजा रहा है तेज आवाज में, कुछ हो रहा है। तो ये सब चीजें, मतलब वो एक्सपीरियंस कैसा लेके जाएगा, बाहर आपके बारे में कैसी बातें करेगा। मेन चीज होता है कि वो आया, उसने क्या एक्सपीरियंस किया। तो ये हमारे होते हैं फर्स्ट इंप्रेशन, बेस्ट इंप्रेशन उनके ऊपर कैसे हो, कैसे इफेक्टिव इंप्रेशन डालें ताकि वो जाके बाहर आपके बारे में चर्चा करेगा। जब वो बाहर जाके चर्चा करेगा वैसे ही लोगों के बारे में ओपिनियन बनेगी। तो यहाँ पे आपके टेस्टिमोनियल्स भी काम आते हैं, लोगों के रिव्यूज भी काम आते हैं, क्योंकि कस्टमर रिव्यू भी पढ़ता है, बहुत सारी चीजें देखता है, लोकेशन है, बहुत सारी हैं, तो वो सारी लिस्ट है, आप उसमें से देखिए कि आपके लिए कौन-कौन सी चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन सी चीजें आपके लिए जरूरी है, किसमें आपको वर्क करना है। आप सब में कर सकते हो, सब में करें, सुधार करने की कहां पर जरूरत है, क्या-क्या चीज है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कस्टमर जर्नी। कस्टमर जर्नी बहुत इंपॉर्टेंट है। कस्टमर जर्नी शुरुआत होती है कि कस्टमर को आपके बारे में कहीं से पता चला, किसी ने बताया या उसने यूट्यूब पे वीडियो देखा, एड देखा, लीफलेट देखा, पेपर में एड था, या कहीं से किसी बारे में आपको पता चला। फिर वो क्या करता है, वो आपसे संपर्क करना चाहता है, क्योंकि वो सोचता है कि हाँ मुझे इसके साथ में बिजनेस करना है या कुछ जानकारी चाहिए, कुछ भी है। तो वो आपको फिर आपके यहाँ पे कॉल करता है। कॉल में आपने कैसा रिस्पॉन्स दे रखा है, आपके बंदे ट्रेंड हैं, अनट्रेंड हैं, प्रोफेशनल हैं, अनप्रोफेशनल हैं, कैसे वो बात करते हैं, किस तरीके से उनकी नीड एनालिसिस करते हैं कस्टमर के। और यहां पे एक चीज और ध्यान रखिए, यहां पे बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, क्योंकि बाइंग प्रोसेस में कस्टमर के साथ में जुड़े रहना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कस्टमर ने आपको कॉल किया, अब यहीं पे सारा काम आपका शुरू होता है। कस्टमर ने कॉल किया, अब कॉल पे ही आपने उसको सेटिस्फाई करा, उसकी जो नीड एनालिसिस थी वो करा, क्वेश्चन आंसर देखे, प्रोबिंग करा, जांच करा, उसको क्या-क्या चीजों की जरूरत थी, क्या है क्या नहीं, उसकी सारी अच्छे से प्रॉब्लम सुनी और उसका सोल्यूशन दिया। अब वो आगे डिसाइड करेगा कि मुझे इनके साथ में करना है नहीं करना है, क्या है, जो भी अपॉइंटमेंट था जो कुछ भी है वो सब लिया, और वेटिंग टाइम कितना रहा, फोन आपका कैसे रिसीव हुआ, कितनी देर में रिसीव हुआ, कैसे पिक हुआ, किसने पिक करा, प्रोफेशनल वे में उसका रिकॉर्ड लिया नहीं लिया, डाटा लिया नहीं लिया। और यहां पे कस्टमर के साथ में टिके रहना है क्योंकि उसका इंटरेस्ट है वो अभी जानता नहीं है, अननोन है आपको, तो उसके साथ में रेपुटेशन आपने बिल्ड करा नहीं करा, क्वेश्चन करे नहीं करे, इंटरेस्ट उसका जागा नहीं जागा, तो ये सारी चीजें आपको सीखना होती है। बिल्ड रिपोर्ट है, फिर उसको समझ में आया नहीं आया, फिर आपने क्लोज करा नहीं करा, ऑब्जेक्शंस थी उनको हैंडल करा नहीं करा, फॉलो अप लिया कि नहीं लिया, है ना, डील को डन करा नहीं करा, सेलिंग करी नहीं करी, उनके वांट और नीड पे काम किया नहीं करा, डिजायर उसकी जगाई नहीं जगाई, उसको इस चीज की अर्जेंसी क्रिएट की नहीं की, ये सारी चीजें आपको समझना होती हैं। जब आप ये सारी चीजें समझ लेते हैं, इसको बोलते हैं सेलिंग। सेलिंग अगर आपको नहीं आता है, ये सेल्स अगर सेलिंग नहीं आती है तो यहां पे सबसे ज्यादा दिक्कत है, क्योंकि सेलिंग करना बहुत जरूरी है। निगोशिएशन होता है कि आपने अपनी शर्तों पे कैसे माल बेचना है, प्राइस कम करना है कि नहीं करना है, ऑब्जेक्शन हैंडलिंग, बहुत सारी चीजें हैं, क्लोजिंग है, डील को डन करना है, फिर वो आपका क्लाइंट बना नहीं करना, फिर आपने उसको रेफरल बिजनेस दिया नहीं दिया, उससे रेफरल लिया कि नहीं लिया, है ना, ये कई सारे प्रोसेस के साथ में आपको उसको परमानेंट आपको उसको अपना मुरीद बनाना होता है। रेफरल बिजनेस के साथ में बार बार उसको परमानेंट आपको क्लाइंट अपना कस्टमर रेडी करना होता है। उसके बाद आप उसने आपको फीडबैक लेना होता है कि आपकी सर्विस से, प्रोडक्ट से वो खुश है कि नहीं। आफ्टर सेल और प्री सेल बहुत सारी चीजें करना होती हैं। तो ये होती है हमारे एक कस्टमर की जर्नी। इस कस्टमर जर्नी को अच्छे से समझना है, इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको उसके साथ में रहना है, क्योंकि उसका डिसीजन मेकिंग में आप उसकी हेल्प कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वो डिसीजन लेना चाहता है लेकिन उसको डिसीजन लेने में उसको हेल्प की जरूरत होती है, क्योंकि उसको लगता है कि सही है कि गलत है। तो आप उसको सही टारगेट कर पा रहे हैं, सही चीज उसको प्रोवाइड करवा रहे हैं, उसको हेल्प कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं उसके बाइंग प्रोसेस में, है ना। तो ये कस्टमर जर्नी का चार्ट आपको मिल जाएगा और आप अपने में देखिएगा कि आपको किन किन लेवल पे वर्क करने की जरूरत है आपके टीम में। अगर आप ये सारी चीजें चाहते हैं कि कैसे रिपोर्ट बिल्ड करनी है, कैसे कस्टमर सेटिस्फैक्शन देना है, कैसे कस्टमर की डिजायर और नीड एनालिसिस करना है, कौन कौन से क्वेश्चंस होते हैं जिनसे आप उसकी नीड एनालिसिस कर लेंगे, उसकी डिजायर जगा देंगे, है ना। वांट एंड नीड पे आपको वर्क करना होता है, नीड एनालिसिस करना होता है, फिर ऑब्जेक्शन हैंडलिंग्स होती हैं, फिर फॉलो अप होता है, फोन है, कॉल है, टेक्स्ट है, किस तरीके से आप उसको लाइन पर लेके आते हैं जब तक वो आपका परमानेंट क्लाइंट नहीं बन जाता है, डील को डन करके क्लोज करके चेक में या कैश में पैसा आपके पास आ जाए। तो बंदों को इस तरीके से ट्रेंड करना होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कस्टमर जर्नी, ये समझना है आपको।
नेक्स्ट आएगा हमारा ऑर्गेनाइजेशन ट्री, आपका एडमिन स्ट्रक्चर व टीम का डेजिग्नेशन पद, सबका बिल्कुल स्पेसिफिक डेजिग्नेशन होना चाहिए। जैसे आप हैं, आप कंपनी के मालिक हैं, सीईओ टॉप में होंगे आप, फिर उसके बाद में मैनेजर हैं, जनरल मैनेजर हैं, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे। ये भी चार्ट आपको सब मिल जाएंगे व्हाट्सएप ग्रुप में, ये सारे चार्ट स्क्रीन पे भी दिख रहे होंगे आपको। ये सब आप डाउनलोड कर लेंगे और अपना एक स्ट्रक्चर बनाएंगे कि कौन किसको रिपोर्ट करेगा, कौन किसका सीनियर है, कौन किससे जूनियर है, कौन किससे अपडेट लेगा, कौन किसको अपडेट देगा। सब डायरेक्ट आपके ऑफिस में नहीं घुसेंगे। बार बार बोलते हैं बहुत सारे लोग, मुझे बॉस से मतलब है, मेरा बॉस को मैं अपडेट करता हूं। बॉस को अपडेट नहीं करना है, सिस्टम है, डेजिग्नेशन है, वो आदमी चला जाएगा, उसकी जगह पे दूसरा आ जाएगा, तो काम लेकिन वही रहेगा। ठीक है, तो ये चीज समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारी कंपनियों में बहुत सारी जगह पे लोग मतलब ही नहीं रखते हैं कौन क्या कर रहा है क्या नहीं, जिसकी जो मर्जी में आ रहा है वो कर रहे हैं, इसीलिए सब गड़बड़ सड़बड़ होता है। और ज्यादातर जवाब देते हैं कि हमें बॉस से मतलब है, बॉस से व्यवहार नहीं है। आपको लेवल है, लेवल, लेवल्स, डेजिग्नेशंस, पद जिनको हम बोलते हैं, तो वो स्ट्रक्चर पूरा ये इस तरीके से रेडी करना है। ठीक है, ठीक। नेक्स्ट है हमारी business strategy sheet. Business strategy sheet अपनी रेडी करेंगे तीन साल के लिए, वो भी आपको डाउनलोड हो जाएगी, उसको अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे। कहीं भी कोई दिक्कत हो तो लाइव में हम मिलते हैं जिस दिन, उस दिन सारे डाउट, सारे डिस्ट्रैक्शंस क्लियर करेंगे। लाइव में सारी चीजें आपको दिखाऊंगा कैसे फिल करना है, कैसे आपको सारे स्ट्रक्चर अपने क्लियर। ठीक है, तो आज का सेशन मैं समअप कर रहा हूं। समअप में क्या है कि ऑलवेज आपको थिंक करना है कि डेजिग्नेशंस के बारे में, हमेशा सिस्टम्स के बारे में सोचना है, बात करना है। क्या क्या है कि delegation and distribution of work, आपको डेलीगेट कर देना और डिस्ट्रीब्यूट कर देना वर्क का। कौन कौन सा जो काम, जो भी काम आप करते हैं वो सारे काम दूसरों को आप डिवाइड कर दें, उनको एक डेजिग्नेशन दे देंगे, उनके काम लिख देंगे, क्योंकि जो जिसका जो काम है, जिसका जो वर्क है, वो उसका पद और उसके वो रहता है। जैसे बड़े बड़े ऑफिसेज, बड़ी बड़ी कंपनियों में होता है, लोग आते जाते रहते हैं, लेकिन वो पोस्ट वही रहती है, पोस्ट वही है, उसके काम वही है। तो लोग आते रहेंगे जाते रहेंगे, लेकिन पोस्ट वही है, काम वही है। तो सब आपने लिख दिया। हेडेक्स जो भी हैंडल करते थे वो सब उनको दे देंगे, डिसीजंस उनको दे देंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग उनको दे देंगे, एडमिन वर्क उनको दे देंगे। जैसे मान लीजिए आप, आप मालिक हैं, आपके नीचे असिस्टेंट मैनेजर, फिर मैनेजर, फिर उनके टीम वर्क है, कोई मार्केटिंग देखता है, कोई सेल्स देखता है, कोई डेली डे टू वर्क देखता है, उनके नीचे और नीचे आ जाएंगे, प्यून है, कौन कौन से हैं, रिसेप्शनिस्ट हैं, इनके क्या काम है, इनके क्या, सबका ऐसे करके सबके नाम दे दिए, सबके डेजिग्नेशन दे दिए और उनको उनके काम दे दिए। और उनको अपडेट करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए उनके ऊपर एक एक मैनेजर है, तो वो देखता रहेगा कि कौन किसको क्या कर रहा है, कौन किसको अपडेट देगा। सबको आपसे थोड़ा सा दूर करना होगा, सब आपको ही अपडेट देते हैं तो इसीलिए सारी दिक्कत होती है। ठीक है, तो इनको बनाइए चार्ट को, इनको करिए, जहां पे कहीं पे कोई दिक्कत आती हो तो लाइव हम मिलेंगे, उसमें हम डिस्कस करेंगे आराम से। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। क्योंकि बड़ी कंपनियां ऐसे नहीं बनती हैं, वो धीरे धीरे ऐसे ही, अब आपकी न्यू पड़ गई है, अब आप जब काम करेंगे इस पे तो दो महीने चार महीने में आपको खुद इंप्रूवमेंट लगेगा अपने में, फिर छह महीने में आपको कंपनी में इंप्रूवमेंट लगेगा, साल भर में चेंज आने लगेगा, दो साल में ड्रास्टिक चेंज आ जाएगा, पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएंगे। एकदम से कुछ नहीं होगा, टाइम लगेगा, धीरे लगेगा, दिक्कत है, मैं मानता हूँ बहुत सारा टफ है, मुझे खुद बहुत सारी दिक्कतें हुई थी स्टार्टिंग में जब मैंने ये सब देखा, समझा, दूसरी जगह गया मैं, कंपनियों में मैंने वर्क करा, तो मैंने देखा वो लोग काम कैसे करते हैं, तो प्रोसेस उनका समझने में मुझे काफी टाइम लगा, आपको भी लगेगा, लेकिन एक बार चीजें समझ में आ जाएंगी ना, तो जो चीज समझ में आ जाती है वो चीज हो जाती है करना आसान। साइकिल चलाना जब नहीं आता था मुश्किल, लेकिन जैसे ही समझ में आ गया चलाना आसान। कार जब तक नहीं आती थी चलाना तब तक मुश्किल, चलाना आ गई आसान, फिर हम फोन पे बात करते हुए भी कर लेते हैं, तो परेशान नहीं होंगे, लगे रहेंगे। हमारे पास अभी साल दो साल का हमने स्ट्रेटेजी शीट बनाई है ना, तीन साल की Business Strategy शीट, तो तीन साल क्या दो साल में ही आपके सपने साकार हो जाएंगे, गारंटीड। ठीक है, तब तक इसको करिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। डे वन और डे टू की वीडियो थोड़ी टफ हो सकती है, मैं मानता हूं, तो इनको क्या करना है, इनको बार बार देखना। आपको ये वीडियोस मिल गई हैं, आप इनको बार बार देखिए, रिपीट करिए बार बार, इनके नोट्स बनाइए अच्छे से, इनका होम मूल्यांकन करिए और इसको बैठ के नोट्स के साथ में डेली जब आप बार बार देखेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा। ठीक है, इसको अच्छे से तैयार करिए, असेसमेंट अपना रेडी करिए और असेसमेंट सबमिट करिए। ठीक है।